नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद। तो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे ARC FINANCE के बारे में, क्या आपको इस शेयर पर निवेश करना चाहिए नहीं, और इस penny stock से हम क्यों कह रहे हैं आप लोगों को कि आप लोग निकल जाइए, कोई भी फ्रेश पोजीशन इस शेयर में मत बनाइए। जो भी आपको कह रहे हैं यहाँ पे आपको मल्टीबैगर रिटर्न मिलेंगे, वो लोग आपको बेवकूफ़ बना रहे हैं। क्या इसका सेटअप बन रहा है फंडामेंटली और चार्ट्स पे क्या सेटअप बन रहा है, वो सारा हम आपके लिए क्लियर करके देंगे, आपको पूरा समझाएंगे यहाँ पे क्या आपको आने वाले टाइम में करना है। तो गाइस जो है वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो गाइस पहले ही मैं आपको बता दूं, कंपनी का स्टॉक एएसएम की रेड फ्लैग लिस्ट में और ओवरबॉट जोन में है। तो गाइस चलिए कंपनी का फंडामेंटल और चार्ट एनालिसिस आपको मैं करके देता हूं गाइस। तो गाइस अब हम डिस्कस करेंगे ARC FINANCE के बारे में, क्या इसके फंडामेंटल इंडिकेट करें। और हमने आपको पहले भी कहा था कि ये स्टॉक जो है काफ़ी ज़्यादा मैनिपुलेटेड स्टॉक है ऑपरेटर्स द्वारा, और यहाँ से आप निकल जाइए क्योंकि यहाँ पे आप देखते हैं इसकी पी जो है इस प्राइस पे भी कितनी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है, तकरीबन 400 के आसपास इसका पी रेशियो। तो आपको खुद समझ आ रहा होगा गाइस ये स्टॉक कितना ज़्यादा ओवर वैल्यूड है इस प्राइस पे भी, मतलब कितनी ज़्यादा इसकी जो है पंपिंग की गई और कितनी कम अर्निंग है गाइस कंपनी के स्टॉक की, कि इसका इस लेवल पे भी जो है इतने कम स्टॉक प्राइस होने के बावजूद भी इतना ज़्यादा पी है। आप यहाँ पे रेवेन्यू देख सकते हैं, कंपनी का रेवेन्यू थोड़ा बढ़ा है, लेकिन जो नेट इनकम है वो जो बिल्कुल भी नहीं बढ़ी, प्रॉफिट मार्जिन्स भी डिप किए हैं, ग्रॉस प्रॉफिट आप देख सकते हैं कितना नेगेटिव में है गाइस। और हमने आपको पहले ही कहा था आप जो है ARC FINANCE में कोई भी बुलिश कॉल मत लीजिए। डेप्ट देख सकते हैं आप कंपनी में कितना बड़ा है, कंपनी का फ्री कैश फ्लो नेगेटिव में चले गया है, जो कैश इन इक्विवेलेंट्स है वो भी जो है स्टैगनेट रहे हैं, कोई वहाँ पे ज़्यादा इजाफा हमें देखने को नहीं मिला है। तो गाइस हमने आपको पहले ही कहा था कि आप लोग जो है ARC FINANCE में पोजीशंस मत बनाइए, ये शेयर आपको कोई भी रिटर्न बना के नहीं देगा। यहाँ पे आपको एक वीक सेंटीमेंट और एक वीक ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो गाइस अब चलिए शुरू करते हैं कि इसका चार्ट सेटअप क्या बन रहा है, वो आपको हम एक्सप्लेन करके देते हैं गाइस। तो गाइस यहाँ पे इसका चार्ट सेटअप हम आपको एक्सप्लेन करके देते हैं। तो यहाँ पे आप देखते हैं शेयर में जो है पंपिंग हुई और यहाँ पे आप देखते हैं ग्रेवस्टोन डोजी जो बनी और उसके बाद जो है कंटिन्यूसली जो है यहाँ पे सेलिंग देखने को मिली। और मैं आपको यही राय दे रहा था पहले भी कि यहाँ से निकल जाइए, यहाँ पे ग्रेवस्टोन डोजी जो है बनी हुई है, यहाँ पे एक बहुत बड़ा इंडिकेशन है कि यहाँ पे आपको एक ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिलेगा और एक वीक सेंटीमेंट जो है स्टॉक में बनता हुआ दिखेगा। तो गाइज इस शेयर से आप लोग निकलिए और जो है किसी और स्टॉक पे निवेश कीजिए। यहाँ पे आप देखते हैं ये शेयर जो है काफ़ी लॉन्ग कंसोलिडेशन फेज में चले गया और यहाँ पे कुछ भी नहीं बचा है गाइज। यहाँ पे जो है रिटेल इन्वेस्टर ही आपस में ट्रेडिंग कर रहे हैं, रिटेल इन्वेस्टर ही जो है माल उठा रहे हैं और जो है प्रमोटर्स और जो ऑपरेटर्स है वो अपना माल धीरे धीरे जो है निकाल रहे हैं आराम से, क्योंकि उनको पता है रिटेल इन्वेस्टर बाय कर रहे हैं, वॉल्यूम्स चाहे कम मिल रही है उनको तब भी वो माल निकाल रहे हैं। तो मैं आपको अभी भी राय दूंगा इस शेयर से जो है गाइज़ आप निकल जाइए। इस शेयर में बैठ के कोई फ़ायदा नहीं है, आप लोग जो है बर्बाद हो जाएँगे। यहाँ पे आपको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। यहाँ पे आपको साफ दिख सकता है कितनी ज़्यादा यहाँ पे डंपिंग हुई है और ये स्टॉक आपको कोई भी रिटर्न जो है बना के नहीं देगा। तो गाइज़ आपको मैं यही राय दूंगा, इस शेयर को अवॉइड कीजिए और अगर आप इस शेयर में निवेशक है तो इस शेयर से अपनी पोजीशंस काट के निकल जाइए। तो गाइज़ ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।